बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल मार्केट यात्रा में दोस्तों शुड़ियों में हम डिसकस करने वाले हैं कि 14 नौंबर यानि कि सुम्वार को निफ्टी बैंक निफ्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं कौन से लेवल पर हम प्रोफिटे करते वह देखा था बिल्कुल एक्जक्ट ऐसे ही मार्केट चली जैसे हमने वाली वीडियो में प्रेडिक्ट किया था यानि कि उस टाइम पर मार्केट यहां पर क्लोजिंग दे दी थी बैंक निफ्टी ने और डाव जोंस और एस्जक्स निफ्टी को देखकर हमने बोला कि मार्केट बहुत बडा गैप लग सकता है तो जब मार्केट यहां पर थी बैंक निफ्टी इस जों में थी तो यह वाला जोhereए यह एक स्पूर्ट की तरह काम करेंगा और बडा बन सकते उसके बाद हम कोल साइड प्लानिंग करने वाले हैं और ये बात हमने वीडियो में भी डिसकस की थी और अगर आप ध्यान से देखोगे तो टेलीग्राम पे आप देखिया मार्केट खुलने से पहले नीचे आकर एक बुलिश केंडल बनने देना तब हम कोल साइड जाएंगे फिर हमने एक स्टडी भी ली थी उसकी भी चर्चा करेंगे लेकिन आप दोस्तों व्यू देखिए अगर आप प्लानिंग के साथ चलते तो कितना जबरदस्त प्रोफिट हो सकता है यानि कि बड़ा के बाद यह यह वाला एरिया था यह जो केंडल स्थी तीन चार इनको देखके सभी सोच रहे थे कि यह जो गैप है यह फिल होगा लेकिन हमारी प्लानिंग क्या थी जो पहले रसिस्टेंस था वो सपोर्ट बन गया और इस सपोर्ट के पास अगर कोई बुलिश केंडल यान नहीं कर रहा हूं बलकि आपको अनलीस करना सिखाता हूं बहुत सारे पॉइंट्स बताता हूं जिनका उप्यों करके प्रैक्टिस करके आप खुद के दम पर नेक्स्ट डे की निफ्टी बैंक निफ्टी के अनलीस कर सकते हो बही मेरा काम तो आपको सिखाना है मैनत करना आ तो ये candle ये भी bullish candle है जो ये वाली दिख रही और ये भी bullish candle है ठीक है ध्यान से सुनिएगा ये hammer type जो candle है इनको याद कर लो बहुत काम आएंगी मंडे वाली मार्केट में जब बैंक निफ्टी और निफ्टी ओपन होगी तो बहुत काम आने वाली है एनालिसिस बिल्कुल सिंपल रहेगा दोस्तों जो सपोर्ट हमारा कल था यहीं सपोर्ट हमारा आज रहने वाल यानि की मंडे के लिए रहने वाला है मान लीजिए फ्लैट ओपन होई फ्लैट ओपन होने के बाद अगर 41,000 और 41,950 के बीच में बैंक निफ्टी आती है और इस साइड जाएंगे पूट साइड कब जाएंगे फ्लैट ओपन होई फ्लैट ओपन होने के बाद 42,000 का लेवल तो टूटे ही टूटे पलस 41,950 का लेवल टूटने देना क्योंकि बहुत सारे लोगों को दोस्तों वहम यह हैं कि 42,000 का एक राउंड लेवल है और यह तूटने सपोर्ट देखोगे तो यह भी कितने पे है 41,950 पे है देख लिजी यह भी 41,950 पे है तो पूट साइड कब जाना फ्लैट ओपन होने के बाद 41,950 के नीचे यह जो मूविंग एवरेज है पचास वाली इसके नीचे जाना शुरूओ तो पचास हट पॉइंट का स्टोप लोस डालना और 100-200 पॉइंट का हमारा टार्गेट हो जाएगा हम पूट साइड पलानिंग कर सकती है यह गैप ही लो सकता है यानि कि 41,700 तक या 650 तक बैंक निफ्टी फिर नीचे आ सकती है अगर 41,950 का लेवल तूटा तो अदरवाइ बहुत बढ़िया जबरदस्त वाला ट्रेड आपको कोल साइड मिल सकता है और फलेट ओपन होके अगर इस लेवल के उपर निकलती है एक सनेरियो यह भी हो सकता है इस पॉइंट को याद रखना दोस्तो जो मैं बता रहा हूँ 41,950-42,000 ये दो लेवल हैं इनके बीच में इन 50 पॉइंट के बीच में आपको बस एक बुलिश केंडल चाहिए और दूसरी केंडल उसको क्रोस करनी होनी चाहिए उपर के साइड बहुत बढ़िया 200-300 पॉइंट की 400 पॉइंट की रैली अपसाइड यहां से देखने को मिल सकती है आपको इस एरिया से ये वाले जोन स से 41,950 और 42,000 यह लेवल याद रखना ठीक है मारक कर ले ना दोस्तों इसको फ्लैट ओपन होई फ्लैट ओपन होने के बाद 42,300 के उपर अगर बैंक निफ्टी निकलती है हलका सा प्राइस सेक्षन अगर बनता है तो 50-60 पॉइंट का स्टोप लोस वन इस्टोट हमारा टा में दोस्तों क्या करेंगे वहीं अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया तो यह वाला एरिया जो अभी सपोर्ट है फिर यह रसिस्टेंस का काम करेगा यहां तक वापिस जाके बैंक निफ्टी वापिस नीचे आ सकती है यानि कि गैप डाउन ओपन होने के बाद यहां से नेगिटिव केंडल का लो ब्रेक होते ही 50-60 पॉइंट का स्टोप डाउन ओपन होगी तो नीचे है दोस्तों दिन की मुविंग एवरेज तो एक बुलिश केंडल बनते ही 39 वाली हम स्टैटेजी अपलाई करेंगे जैसे दिन का हाई ब्रेक होता है तो दिन का लो स्टोप दोस रहेगा और 100-200 पॉइंट का मारा टार्गेट हो जाएगा हम कोल साइड प्लान करेंगे ठीक है और बड़े गैप उप में दोस्तों क्या करेंगे आज कल वाली हमारी बिल्कुल कल वाली प्लानिंग रहेगी मान लीजिए बड़ा गैप उपन हो गया इस किसी रेंज मे है तो यहाँ पे हम थोड़ा सा उसको सेटल होने देंगे मार्किट को थोड़ा सा नीचे आने देंगे कहां तक आ सकती है 12,300 तक आ सकती है यहां तक आने दीजिए अगर यहां पे आके इस टाइब की कोई कैंडल बन जाती है बुलिस और फिर दूसरी कैंडल उसका हाई ब् प्लानिंग कर सकते हैं यानि कि देखिए अभी भी डेटा दोस्तों स्ट्रोंग है मार्केट एक दो हजार पॉइंट की रेली दिखा सकती है और मैंने यह टेलीग्राम पर भी पोस्ट कर रखा है आप जाके चेक कर सकते हूं मैं समय समय पर वहां पर भी अपडेट देता रहत और 41,950 के नीचे निकले तो पुट साइड ठीक है और 41,942,000 के बीच में कोई एक बुलिश केंडल बना दे चाहिए किसी भी समय आकर बनाए तो दूसरी केंडल बनते हैं कोल साइड प्लानिंग कर सकते हैं बहुत बढ़िया रहली आपको अपसाइड देखने को मिल सकती ह बाकी मैं आप PCR डेटा भी चेक करते रहे ना दोस्तों मैं टेलीग्राम पर पोस्ट करता रहता हूं और यह जैसे हमने स्टडी ली थे टेलीग्राम की पेपर ट्रेड करने के लिए ली थी 42,200 का C था 9 बजगे 45 मिनट पे और भाई इसमें कहां तक हमको टारगेट मिले एक पर हमें चेक कर लेता हूं इसमें भाई 350-400 यहनी कि तकरीबन दोनों टारगेट हमको इसमें आराम से मिल गए तकरीबन मेरी ख्याल से 500-180 पॉइंट के आसपास हमको इसमें बैंक निफ्टी में मिले थे बहुत बड़िया स्टडी थी और हम पलानिंग करके बैठे थे और जैसे हमारी रेंज में आई हमने उसको केच कर लिया और अच्छा प्रोफिट हम लेगेगे विटानिया का भी एक स्टडी हमने पोस्ट गुरूब में एक पोस्ट भी डाली थी आज वाली बैंक निफ्ट में लोवर में लिंट्री अलाउड है थोड़ी रिस्की होगी लेकिन अपसाइड मुह आ सकता ज्यादा लोट में नहीं के वले एक लोट में यानि कि यह सारी चीज़े हम पहले ही डिसकस करके बैठे तो आप टेलीग्राम पर भी दोस्तों मुझे जॉइन कर सकते हो सुबह का व्यूव पीसिया डेटा और बहुत सारी स्टडी पाने के लिए फ्री ओप कोस्ट चैनल है कोई पैसे नहीं देने हैं मेरे नाम पर किसी को पैसे मत देना वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में आपको ओर पैचान यह है हर पोस्ट पर 35,000, 36,000, 40,000 ऐसे व्यूज मिलेंगा नहीं कि एक्टिव मेंबर हैं उन लोगों के बले ही हमसे ज्यादा सब्सक्राइबर हों लेकिन वह बोट सब्सक्राइबर हैं उनके व्यूज नहीं आते हैं पोस्ट के उपर और आपको इस गुरूप में उरिजनल चैनल यह है तो आप जाकर जोएन कर सकते हैं टेलिग्राम कर लिए के डिस्क्रीश में डाल दूंगा ठीक है एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सरच करने में बहुत सारे फ्रोड चैनल आते हैं तो उस टाइम पर क्या करें आप जाक के जोएन कर सकते हो सीधा यही टेलिग्राम ओपन होगा और 100% फ्री है ना मेरा कोई वाट्सअप गुरूप है ना मोगी कोईल टिप्स एडवाइज कुछ भी नहीं देता हूं मेरे नाम से भाई प्लीज हाथ जोड कर रिक्वेस्ट है किसी को पैसे ना दें चलिए दोस्तों निफ्टी देखते हैं निफ्टी में भी सिंपल सा अलीजिस है और एक चीज मैं आपको बता देता हूं जैसे मैंने बैंक निफ्टी में बताया था निफ्टी का जो बेस्ट जोन है बेस्ट बाइंग जोन है वो है ठारा जार तीन सोगा भई बेस्ट मैं बोलता हूँ जबरदस्ट बाइंग जोन है बस वहाँ पे आने के बाद आपको एक बुलिश केंडल चाहिए बुलिश केंडल बननी चाहिए वहाँ पर आने के बाद कैसे प्लानिंग करेंगे देखिए मालीजे निफ्टी फ्लैट ओपन होके दिन का हाई यानि की आज का जो मार्केट कलोजिंग दी इसका हाई अगर ब्रेक होता है निफ्टी में पूट साइड जाना है बाई ऐठार हाजार तीन्सों के नीचे पांच या पंदरा मेंट की कैंडल कुलोज होने देना नहींकि फैलाट ओपन होई यह जो लेवल है यह वाला यह वाला लेवल जो है ठारा जार तीन्सों का इसके नीचे या तो रेटेस्ट करें ठीक है या फिर यहां पर 5 या 15 मेंट की candle इसके नीचे close कर दे 18300 के नीचे और यानि की 18278 के आसपास put side entry बन सकती है 3040 point का stop loss रहेगा target 18200 का put side हो जाएगा gap up और gap down की situation में दोस्तों क्या करेंगे कोई resistance तो ही नहीं भाई कोई resistance नहीं निफ्टी बैंक निफ्टी में दोनों all time high के आसपास सर रही है अगर हलका full का gap up open होती है और bullish candle बनती है तो जैसे ही दिन का high break होगा दिन का low stop loss 100 point का मारा target हो जाएगा हम call side plan करेंगे लेकिन अगर बड़ा gap up open हो जाती है तो थोड़ा सा नीचे आने देना market को इस range में आने देना 18350 की और यहाँ पे आते ही कोई bullish candle अगर मिल जाती है और उसका दूसरी candle उसका high break करिये है तो 30 points का stop loss 110 point का target हम वापीस से call side planning कर सकते हैं अगर बहुत बड़ा gap up लग गये और आपको सुभे सुभे profit की इच्छा है तो 3930 वाली strategy apply कर लेना जैसे एक negative candle बनके दिन का low break हो दिन का high stop loss 100 point का target हम put side भी planning कर सकते हैं लेकिन मुझे नहीं लगता है दोस्तों इससे ज्यादा फिर अगर gap open होती तो जा पाएगी इस range में आते ही या फिर 18300 की range में आते ही market वापीस एक नया high लगा सकती है अभी all time high nifty का थोड़ा सा दूर है लेकिन वो तूट सकता आने वाले time में क्यों कि काफी strong हो गई है market ज आसपास यह 50 दिन की moving average है एक bullish candle बनते ही दिन का high break होते ही 18350 के target के लिए हम call side plan कर सकते हैं दिन का low stop loss डाल के अगर बड़ा gap down open होके इस range को इस 50 दिन की moving average को भी तोड़ दिया और दिन का low भी अगर break हो रहा है तो दिन का high stop loss रहेगा और 100 point का target हमारा put side भी हो सकता है यानि कि 200 दिन की moving average फिर आपका put side target हो जाएगा बड़े gap down में यह moving average यानि 11200 का level तूटने के बाद ठीक है सबसे best zone क्या है दोस्तों वह मैं आपको बता देता हूं 18300 का है अगर मैं आपको box mark करके दिखाऊं तो यह वाला area है भाई यह वाला area 18300 18280 इस range में चाहे flat open होके आओ या फ down side यह तो फिर हम इसको ignore कर देंगे flat open हो या फिर gap open होके यहां पे आओ या फिर सीधा इस zone में open होती है और इस zone में आपको एक bullish candle इस type की bullish candle मिल जाती है फिर दूसरी candle अगर इसका high break कर रही है तो 30-40 point का stop loss और कम से कम 100-120 point का target हम coal side plan कर सकते हैं इस zone में आती best buying zone है दोस्तों में आते ही आपको एक बड़ा मूह देखने को मिल सकता है 200-200 point का निफ्टी के अंदर तो यह लेवल थे दोस्तों निफ्टी बैंक निफ्टी के वीडियो कैसी लगी like और comment करके मुझे जरूर बताना एक प्यारा सा comment दोस्तों जरूर छोड़ना अगर आप इस चैनल पर नह वीडियो नहीं आई है लेकिन लाने की पूरी कोशिस है ठीक है तो अगर आप टेली गराम पे जोएन होना चाहते तो original चैनल का लिंक वीडियो की discussion आप जाके जोई कर सकते हो आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आगर यह ला